हमेर पुर्जिला में कुछ दिनों से गाडिन के टायर चोरी करने बाला गिरो बड़ी शातरता से टायर चुरा रहा है जिससे लोगों में देहशत बनी हुई है चोर इतने शातर है कि चन्द मिंटों में ही गाडिन के टायर को चुरा लेते हैं ऐसे ही घटना गतिनों जाहू बाजार में घटित हुई है जिसका पता CCTV फुटेज में चल रहा है. एस भी अर्जित सेन के अमसार टायर चोरी करने बाले लोगों की गाड़ी को पकड़ लिया है और जल्द ही टायर चोरी करने बाले आरोपियों को भी पुलिस पकड़ लेगी. हमिरपुर जिला में कुछ दिनों से गाड़ियों के टायर चोरी करने वाला गिरो बड़ी शातृता से टायर चुरा रहा है जिसे लोगों में दहशत बनी हुई है चोर इतने शातिर है कि चंत मिन्टों में ही गाड़ियों के टायर को चुरा लेते हैं ऐसे ही गटना गत दिनों जाहू बाजार में गटित हुई है जिसका पता सीसी टीवी फुटेज में चल रहा है एसपी अर्जित सेन के अनसार टायर चोरी करने वाले लोगों की गारी को पकड लिया है और जल्द ही टायर चोरी करने वाले आरोपियों को भी पुलिस पकड लेगी हामिरपूर जिला की बोरंच की तहत जाहू कुशेतर में चोरी की गटना CCTV कैมरे में कैद होगी है रात किस में दो चोर बाइक पर बैठ कर आए और सड़ किनारे खड़ी ट्राला जीप की टायर खोल कर ले गए दो मिनट की वीडियो में साथ दिक रहा है कि चोर बाइक पर आते हैं और चोरी को अंजाम दिर ढालते हैं ये वीडियो गत बुद्वार रात का बताया जा रहा है मामले में स्थानी लोगों की शकायत के बाद बोरंच ठाना पुलिस ने केस दर्श कर चानविन शुरू कर दी है जानकारी के मताबिक ये गड़ना जाहुक शेतर के सुलगबान की है देरात शातिर चोरों ने इस गड़ना को अंजाम दिया है जिससे इलाके में संसनी फैल गई है इस तानी लोगों की माने तो इसने पहले भी टायर चोरी के घड़नाएं यहां पर सामने आ चुकी है जिनका अभी तक कोई सुराग नहीं मिल पाया है लेकिन ताजा मामले में टायर चोरों को सीसी टीवी फोटेज में साफ देखा जा सकता है अब लोगों ने जल्द से जल्द इस मामले में पुलिस दे कारेवाई की मांग उठाई है पुलिस अदिक्षिक हमिरपूर अरजित सेंठाकू ने बताया कि सीसी टीवी फोटेज के आदार पर चानवीन करने के बाल टायर चोरी में शामिल बहान को पुलिस ने ब्रामत कर लिया है उन्होंने बताया कि पुलिस आरोपी लोगों की तालाश कर रही है और जल्द ही आरोपी लोग पुलिस की गिप्ट में होंगे अबू में एक सीसी टीवी फोटेज जो हमारे साथ शेयर की गई थी जिसमें कुछ व्यक्ति जो है एक पिकप गाड़ी जो रोड के साइड बे खड़ी थी उसके टायर चुराते हुए देखे जा सकते हैं पुलिस थाना बोरंज के अंतरगत ये क्योंकि मामला एरिया पड़ता है तो वहाँ पे जब ये फोटेज देखी गई और हमारे वहाँ पे नमबर प्लेट कैमराज बगरा भी हैं जिन से इनको डीटेल पता चली उसके बाद हमने जो है मंडी एरिया के मंडी एरिया में इस चीज का इंक्वाइरी की इन्वेस्टिकेशन की तो वहाँ पे हमको एक गाड़ी मिली संदिक गाड़ी जो इस काम के लिए यूज हुई है और उसको हमने अपने कबजे में ले लिया है हलांकि जो व्यक्ति इस काम को कर रहे थे वो अभी तक पकड़े नहीं गया है पुलिस उसनको ढूंडने के पूरी कोशिश कर रही है मैं उम्वीद है कि जल्द ही हमको कुछ ना कुछ पॉजिटिव मिले गाई इसमें